Rainbow यानी इंद्रधनुष प्रकृति में होने वाली ऐसी घटना है जिसको देखने के लिए हम सभी उतावले रहते हैं, जिससे हम सभी को बहुत अधिक लगाव रहता है। जब Rainbow आसमान में बनता है तो 7 रंगों की पट्टियां धनुष के समान बन जाती है और वाकई में यह बहुत आकर्षक होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि रात में भी इंद्रधनुष बनते हैं और आपने इसे देखा भी होगा, लेकिन आपको पता ही नहीं होगा कि ये इंद्रधनुष है। आज इसी रहस्य का हम इस वीडियो में डिकोड करने वाले हैं। इंद्रधनुष तभी बनते हैं जब बारिश होती है। बारिश की कुछ बूंदें आसमान में जम जाती हैं और उनसे गुजरने के बाद सूर्य की किरणें 7 रंगों में बढ़ जाती है और इंद्रधनुष जैसी सुंदर छवि की रचना होती है। आपने यह ध्यान अवश्य दिया होगा कि इंद्रधनुष कभी दोपहर में नहीं बनते, क्योंकि इंद्रधनुष शाम को बनते हैं। वजह साफ है, क्योंकि दोपहर में सूर्य की किरण सीधे हमारे ऊपर बनती है, लेकिन शाम को सूर्य की किरणें छिपे हुए पानी के बीच से होकर गुजरती हैं और इंद्रधनुष बन जाता है। इंद्रधनुष हमेशा सूर्य के विपरीत दिशा में बनता है। किसी भी परिस्थिति में इंद्रधनुष सूर्य की दिशा में नहीं बन सकता। इंद्रधनुष में हर धर्म की अपनी अलग अलग मान्यता है। पुराने ज़माने में ऐसा माना जाता था कि जब इंद्रधनुष बनते हैं तब वह इस बात का संकेत देते हैं कि इस वर्ष पर्याप्त वर्षा होगी, फसलों में बहुत अधिक लाभ होगा। इंद्रधनुष को लोग ईश्वर का वरदान मानकर त्यौहार के रूप में मनाते थे, गीत गाते थे और नाचते थे। पहली बार सर आइजक न्यूटन ने प्रिज्म से श्वेत प्रकाश की किरण को प्रवाहित किया। प्रिज्म कांच की बनी एक त्रिभुज के समान संरचना होती है, जिसे प्रवाहित होने के बाद प्रकाश की किरणें 7 रंगों में विभक्त हो जाती है। और इस प्रकार आइजक न्यूटन ने प्रयोगशाला में एक छोटे से इंद्रधनुष का निर्माण किया और वहीं से ये बात प्रूफ हो गई कि इंद्रधनुष एक वैज्ञानिकी घटना है। इंद्रधनुष में 7 रंग होते हैं, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि इंद्रधनुष में सिर्फ 6 रंग होते हैं। अभी तक की मान्यता के अनुसार इंद्रधनुष में जो 7 रंग होते हैं वो हैं लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, इंडिगो और वायलेट। परंतु कुछ लोगों का मत है कि इंडिगो रंग इस धनुष में होता ही नहीं है और इसके पीछे कारण बताया जा रहा है आइजक न्यूटन की धार्मिक मान्यता आयरिश थी और आयरिश लोगों के लिए इंडिगो कलर की प्रमुख भूमिका होती है। आइजक न्यूटन इंद्रधनुष को बचपन से धर्म से जोड़कर देखते थे और इसीलिए उन्होंने इंद्रधनुष में एक अतिरिक्त रंग को बताया, लेकिन यह बात कितनी तथ्य है ये अभी तक प्रूफ नहीं हो पाई है। और क्या आपको पता है कि रात में भी इंद्रधनुष बनते हैं और ये इंद्रधनुष चंद्रमा की उपस्थिति में बनते हैं और हम इसे लूनर Rainbow या मूनबो कहते हैं। बरसात की अंधेरी रातों में जब चंद्रमा पूरी तरीके से निकला हो, आप कभी कभी देखेंगे कि उस चंद्रमा के चारों ओर एक घेरा बना होता है।
वास्तव में यह घेरा चंद्रमा का इंद्रधनुष होता है, क्योंकि चंद्रमा की रोशनी इतनी तेज नहीं होती, इसलिए उसे अलग अलग 7 रंगों में नहीं देखा जा सकता। परंतु अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो उसके किनारे बने घेरे थोड़े थोड़े चमकदार होंगे। और मज़ेदार बात यह है कि चंद्रमा में बो तभी बनता है जब चंद्रमा हमारे सिर के ऊपर रहता है। पुराने ज़माने में भारतीय मान्यता के अनुसार ऐसा माना जाता था कि जब चंद्रमा का घेरा अर्थात इंद्रधनुष चंद्रमा पर बनता है, तब भगवान इंद्र अपने मंत्रिपरिषद के साथ भविष्य में होने वाली वर्षा ऋतु की चर्चा करने के लिए सभा का आयोजन करते हैं। ऐसी स्थिति में बहुत से लोग ईश्वर की प्रार्थना करते थे और उन्हें अधिक बारिश चाहिए या कम बारिश चाहिए, इसके लिए कामना करते थे। इंद्रधनुष में जितने भी रंग दिखते हैं वह हर व्यक्ति को अलग अलग दिखते हैं। आपको कुछ और लगेगा, मुझे कुछ और लगेगा, और इसकी कारण यही है कि रंगों का परावर्तन हर व्यक्ति की आंखों पर अलग अलग होता है। किसी व्यक्ति को वही इंद्रधनुष चमकीला लग सकता है, किसी व्यक्ति को वही इंद्रधनुष कमज़ोर लग सकता है। मुझे उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।